आपको सफलता दिलाने वाले प्लेटफॉर्म Safalta Ka Adda पर आपका स्वागत है। आज है 4 जून 2022। आइए देखते हैं आज के करंट अफेयर्स का हमारा पहला क्वेश्चन क्या है। तो आज का हमारा पहला क्वेश्चन है, भारत एवं किस देश के बीच तीसरी पैसेंजर ट्रेन मिताली एक्सप्रेस को हरी झंडी दिखाई गई है? तो भारत और किस देश के बीच तीसरी पैसेंजर ट्रेन को, जिसका नाम है मिताली एक्सप्रेस, हरी झंडी दिखाई गई है। आपसे इस क्वेश्चन को ऐसे भी पूछा जा सकता है कि मिताली एक्सप्रेस किन दो देशों से संबंधित है या फिर किस देश से संबंधित है। इससे पहले यानी कि यहाँ पर तीसरी की बात हो रही तो दो ट्रेनों का ऑलरेडी संचालन हो रहा है, पैसेंजर ट्रेनों का। तो हमारे इस क्वेश्चन का आंसर होगा बांग्लादेश, यानी कि भारत और बांग्लादेश के बीच तीसरी पैसेंजर ट्रेन को चलाया गया है, इसका नाम है मिताली एक्सप्रेस। तो परीक्षा के अंदर क्वेश्चन ऐसे भी पूछा जा सकता है कि मिताली एक्सप्रेस किन दो देशों से संबंधित है, तो उसका आंसर होगा भारत और बांग्लादेश। तो तीसरी पैसेंजर ट्रेन बन गई है मिताली एक्सप्रेस, जिसका संचालन होगा भारत और बांग्लादेश के बीच। इसी के साथ साथ यहाँ पर हमें अन्य विकल्प भी दिए गए हैं, बांग्लादेश, पाकिस्तान और नेपाल। तो हमने आपको इसका सही आंसर बताया, बांग्लादेश के साथ इसका संचालन हुआ है। बांग्लादेश के बारे में थोड़ा सा पूछ जान लेते हैं, जो कि परीक्षा के लिहाज से उपयोगी है, जो कि पहले भी परीक्षाओं के अंदर उस तरह के सवाल पूछे गए हैं। बांग्लादेश की राजधानी क्या है? ढाका। बांग्लादेश की प्रधानमंत्री यानी कि प्राइम मिनिस्टर ऑफ बांग्लादेश की बात करें तो बांग्लादेश के जो प्रधानमंत्री हैं वह हैं शेख हसीना। और अगर हम बात करें यहाँ की करेंसी के बारे में कि बांग्लादेश की करेंसी क्या है, तो बांग्लादेश की करेंसी है टका। साथ ही यहाँ के राष्ट्रपति के बारे में बात करें यानी कि प्रेसिडेंट ऑफ बांग्लादेश, तो ये हैं अब्दुल हामिद। कौन? अब्दुल हामिद बांग्लादेश के क्या हैं? राष्ट्रपति हैं। हमें यहाँ पर दो विकल्प और दिए गए हैं, पाकिस्तान और नेपाल। दोनों ही हमारे देश के पड़ोसी देश भी हैं और वैसे भी इन दोनों देशों से क्वेश्चन परीक्षा के अंदर पहले भी पूछे गए हैं और आगे भी पूछे जाने की पूरी पूरी संभावना है। तो आइए इन दोनों देशों से जो संबंधित क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं एक नज़र उनके ऊपर भी डालते हैं। पाकिस्तान की बात करते हैं तो यहाँ की कैपिटल यानी कि राजधानी है इस्लामाबाद। शहबाज शरीफ यहाँ के प्राइम मिनिस्टर हैं यानी कि प्रधानमंत्री हैं पाकिस्तान के। और राष्ट्रपति की बात करें प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान की, तो वह है आरिफ अलवी। तो आरिफ अलवी क्या है? पाकिस्तान के राष्ट्रपति हैं। शहबाज शरीफ यहाँ के प्रधानमंत्री हैं। साथ ही करेंसी की बात करें तो पाकिस्तान की जो करेंसी है वो है पाकिस्तानी रुपया। अब नेपाल की बात कर लेते हैं। नेपाल भी हमारा पड़ोसी देश है और नेपाल की अगर बात करें तो नेपाल तो ऐसा भी देश है, पाकिस्तान की अगर बात करें तो पाकिस्तान तो बस का संचालन तो पाकिस्तान के साथ भी होता है, भारत का और पाकिस्तान का, लेकिन वहाँ पर वीज़ा, पासपोर्ट इन सभी की आवश्यकता होती है। लेकिन नेपाल के अंदर अगर बात करें तो नेपाल का जिस प्रकार से पाकिस्तान जाते हुए इतनी चेकिंग और जिस जितनी सिक्योरिटी होती है, नेपाल उत्तर प्रदेश और उत्तराखंड से मिला हुआ भी है, तो नेपाल जाते हुए इतनी ज़्यादा सिक्योरिटी, इतनी ज़्यादा सुरक्षा का सामना नहीं करना पड़ता। ऐसी बात नहीं, चेकिंग बॉर्डर पर होती है, तो नेपाल से हमारे एक प्रकार से तो और भी ज़्यादा घनिष्ठ संबंध है। नेपाल की हम यहाँ पर बात कर रहे हैं तो नेपाल की राजधानी की बात करें तो काठमांडू यहाँ की राजधानी है। राष्ट्रपति की बात करें तो यहाँ की जो राष्ट्रपति हैं प्रेसिडेंट ऑफ नेपाल वो हैं विद्या देवी भंडारी। तो कैपिटल क्या है? काठमांडू। प्रेसिडेंट हो गई यहाँ की विद्या देवी भंडारी। यहाँ के प्राइम मिनिस्टर हैं यानी कि प्रधानमंत्री हैं नेपाल के, शेर बहादुर देउवा। कौन? शेर बहादुर देउवा प्रधानमंत्री हैं नेपाल के। साथ ही करेंसी की बात करें तो नेपाली रुपया है करेंसी नेपाल की। अब देखते हैं हमारा अगला क्वेश्चन क्या है। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल Safalta Ka Adda को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कर लें, पूरी तरह सब्सक्राइब करना ना भूलें, कंप्लीट सब्सक्राइब करें ताकि जो भी वीडियो आए उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। अब बात करते हैं दूसरे क्वेश्चन की। तो एक क्वेश्चन है, फिजिकल स्टाम्प को खत्म कर ई स्टाम्प सुविधा किसने शुरू की है? फिजिकल स्टाम्प यानी कि जो आप हाथों में पेपर लेते हैं उसी को यहाँ पर फिजिकल स्टाम्प कहा गया है। अब इसको ई स्टाम्प सुविधा शुरू की है, यानी कि फिजिकल स्टाम्प को खत्म करके इसे किस रूप में चेंज किया गया है, इसको ई स्टाम्प के रूप में चेंज कर दिया गया है, यानी कि इसको डिजिटल एक प्रकार से आप ऑनलाइन मान सकते हैं, इसको बना दिया गया है। इसका कारण क्या है बनाने का, जिससे पेपर का खर्च भी कम हो और साथ ही जो भ्रष्टाचार है, जो राजस्व के अंदर जो इस तरह के भ्रष्टाचार चलते हैं वो भी ना हो सके और इस मामले में पारदर्शिता आ सके, इसलिए ये कदम उठाया गया है। तो फिजिकल स्टाम्प को खत्म कर ई स्टाम्प की सुविधा शुरू की है हाल ही में पंजाब ने। किस राज्य ने? पंजाब ने शुरू की है। पंजाब के बारे में थोड़ा सा जानते हैं। पंजाब की कैपिटल चंडीगढ़ है और भगवंत मान है यहाँ के मुख्यमंत्री। कौन है? भगवंत मान मुख्यमंत्री हैं। पंजाब राज्य के अंदर बात करें तो यहाँ पर आपकी यानी कि आम आदमी पार्टी की सरकार है। राज्यपाल यहाँ के हैं बनवारी लाल पुरोहित, यानी कि गवर्नर ऑफ पंजाब हैं बनवारी लाल पुरोहित। यहाँ पर दो विकल्प और मिले हैं हमें, हरियाणा और उत्तर प्रदेश। इनके बारे में भी थोड़ा सा जानते हैं। हरियाणा की बात करें तो चंडीगढ़ यहाँ की कैपिटल है। चंडीगढ़ से एक और बात याद रखनी है आपको, चंडीगढ़ इन दोनों ही राज्यों की राजधानी है, यानी कि पंजाब की भी और हरियाणा की भी। मनोहर लाल खट्टर यहाँ के मुख्यमंत्री हैं, सीएम हैं। इस राज्य के अंदर यानी कि हरियाणा के अंदर बीजेपी यानी कि भारतीय जनता पार्टी की सरकार है। बंदारू दत्तात्रेय यहाँ के राज्यपाल हैं हरियाणा के। उत्तर प्रदेश की बात कर लेते हैं। उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ है। लखनऊ से दो क्वेश्चन परीक्षाओं के अंदर पूछ लिए जाते हैं। क्वेश्चन पूछा जाता है कि नवाबों का शहर किसे कहा जाता है, तो आपको याद रखना है नवाबों का शहर कहा जाता है लखनऊ को। साथ ही एक और क्वेश्चन लखनऊ से पूछ लिया जाता है कि लखनऊ कौन सी नदी के किनारे स्थित है, तो आपको उस नदी का नाम भी याद रखना है, लखनऊ गोमती नदी के किनारे स्थित है। अब बात कर लेते हैं यहाँ के मुख्यमंत्री के बारे में। उत्तर प्रदेश से एक और बात याद रखें, उत्तर प्रदेश एक ऐसा राज्य है जिसमें सर्वाधिक लोकसभा सीटें हैं, नहीं 80 लोकसभा सीटें हैं यहाँ पर और 31 राज्यसभा सीटें, यानी कि 31 सदस्य राज्यसभा जाते हैं और 80 यहाँ से लोकसभा जाते हैं। 75 उत्तर प्रदेश के अंदर जनपद हैं, यानी कि सर्वाधिक लोकसभा सीटों वाला और राज्यसभा वाला राज्य है कौन? उत्तर प्रदेश। अब बात करते हैं यहाँ के मुख्यमंत्री यानी कि चीफ मिनिस्टर ऑफ उत्तर प्रदेश के बारे में। तो यूपी के सीएम हैं योगी आदित्यनाथ, जो कि बीजेपी से हैं और बीजेपी की ही यहाँ पर यानी कि भारतीय जनता पार्टी की सरकार है। राज्यपाल की बात करें, गवर्नर हैं यहाँ के आनंदीबेन पटेल। उत्तर प्रदेश की गवर्नर हैं यानी कि राज्यपाल हैं आनंदीबेन पटेल। अब आगे बढ़ते हैं, देखते हैं हमारा अगला क्वेश्चन क्या है। तो अगला क्वेश्चन है हमारा, आईएनएस निशंक एवं आईएनएस अक्षय को विदाई देने की बात किसने कही है? तो हाल ही में आईएनएस निशंक और आईएनएस अक्षय को विदाई देने की बात कही है भारतीय नौसेना ने। किसने? भारतीय नौसेना ने यानी कि इंडियन नेवी ने यह बात कही है। इंडियन नेवी की बात करें यानी कि भारतीय नौसेना की, तो इसकी स्थापना 26 जनवरी 1950 को हुई थी। कब? 26 जनवरी 1950 को इसकी स्थापना हुई थी। तीन जगह पर इसका हेडक्वार्टर है यानी कि मुख्यालय है। भारत का आप उस इलाके को फिलहाल अगर आपकी आप देख रहे होंगे कि भारत का जो मैप है वो जिसका तट, जो उसका तटवर्ती जो इलाका है उसकी अगर बात करें कि जो जल से जो टकराता है, ऊपर की बात करें तो सब यहाँ पर इधर ये पहाड़ है, यानी कि यहाँ पर दिल्ली है, यानी कि तो सब भूमि हो गई। नीचे की अगर बात करें यहाँ पर श्रीलंका हो गया, तो इसका तीन जगह पर मुख्यालय इसका है, एक दक्षिण में मुख्यालय है साउथ में, एक इधर इसका मुख्यालय विशाखापट्टनम में है और इधर एक मुंबई में, यानी कि जो समुद्री इलाके हैं वहीं पर इसके तीन भागों में इसको डिवाइड किया गया है और तीन तीन स्थानों पर ही इसके मुख्यालय भी हैं। यहाँ पर आप मैप के माध्यम से समझ पा रहे होंगे, यहाँ पर मध्य प्रदेश, यहाँ पर एक गुजरात, ऊपर जैसा जैसा आप ऊपर जाएंगे तो ऊपर तो आपको कोई समुद्र मिलता हुआ नहीं दिखाई देता है, इधर नेपाल, इधर चीन हो जाएगा और ऊपर से आप इधर जाएंगे तो अफगानिस्तान, इधर जम्मू कश्मीर, पाकिस्तान। लेकिन यहाँ पर गुजरात से जैसा आप नीचे आते हैं, इधर मुंबई, महाराष्ट्र और इधर फिर इधर जैसा आप अन्य राज्यों को देखते हैं तो सब ये तटवर्ती इलाके हैं और सब समुद्र से मिलते हैं, तो इसलिए तीन जगह पर इसका मुख्यालय रखा गया है। आगे बढ़ते हैं, देखते हैं हमारा अगला क्वेश्चन क्या है। अगला क्वेश्चन है हमारा, उत्तर भारत के पहले औद्योगिक बायोटेक पार्क का उद्घाटन कहाँ हुआ है? तो उत्तर भारत के पहले औद्योगिक बायोटेक पार्क का उद्घाटन हुआ है जम्मू कश्मीर में। जम्मू कश्मीर की अगर बात करें तो जम्मू कश्मीर की दो राजधानियां हैं। एक राजधानी यहाँ की श्रीनगर है जो कि ग्रीष्मकालीन रहती है गर्मियों के अंदर। दूसरी राजधानी है यहाँ की शीतकालीन, यानी कि जो सर्दियों में रहती है वो है जम्मू तवी, यानी कि छः छः महीने यहाँ की राजधानियाँ रहती हैं, छः महीने श्रीनगर, छः महीने जम्मू तवी। तो दो राजधानियां हैं कहाँ की? जम्मू कश्मीर की। जम्मू कश्मीर क्या है? जम्मू कश्मीर फिलहाल एक केंद्र शासित प्रदेश है, तो यहाँ पर लेफ्टिनेंट गवर्नर यानी कि एलजी की नियुक्ति होती है, यानी कि राज्यपाल यानी कि गवर्नर की ना होकर, यानी कि राज्यपाल की नियुक्ति ना होकर यहाँ पर उपराज्यपाल की नियुक्ति होती है। तो यहाँ के उपराज्यपाल हैं फिलहाल एलजी जो है यहाँ के वो है मनोज सिन्हा। कौन? मनोज सिन्हा यहाँ के उपराज्यपाल हैं जम्मू कश्मीर के। दिल्ली की बात करें तो दिल्ली के सीएम कौन है? अरविंद केजरीवाल हैं। और पुष्कर धामी उत्तराखंड के क्या है? पुष्कर धामी उत्तराखंड के सीएम है। आगे बढ़ते हैं, देखते हैं हमारा अगला क्वेश्चन क्या है। अगला क्वेश्चन है हमारा, सशस्त्र सीमा बल यानी कि एसएसबी का नया महानिदेशक हाल ही में किसे नियुक्त किया गया है? तो एसएसबी के जो नया महानिदेशक बनाया गया है वो बनाया गया है सुजय लाल थाओसेन को। किसे? सुजय लाल थाओसेन को एसएसबी का नया महानिदेशक बनाया गया है। अब आप कहेंगे कि एसएसबी क्या है? एसएसबी से भी क्वेश्चन बन सकता है। एसएसबी क्या है? तो इसका पूरा नाम होगा सशस्त्र सीमा बल। इसकी स्थापना 20 दिसंबर उन्नीस को हुई थी एसएसबी की, और इसका मुख्यालय यानी कि हेडक्वार्टर नई दिल्ली में स्थित है। आगे बढ़ते हैं, देखते हैं हमारा अगला क्वेश्चन क्या है। तो अगला क्वेश्चन है हमारा, किस राज्य सरकार के द्वारा A C B A C B one four four zero zero नाम का एक ऐप लॉन्च किया गया है? तो इस नाम का एक ऐप जो लॉन्च किया गया है वो किया गया है आंध्र प्रदेश के द्वारा। किसके द्वारा? आंध्र प्रदेश के द्वारा लॉन्च किया गया है। आंध्र प्रदेश की बात करें तो आंध्र प्रदेश की कैपिटल क्या है? अमरावती। वाई एस जगन मोहन रेड्डी क्या है? यहाँ के मुख्यमंत्री हैं, यानी कि chief minister of Andhra Pradesh हैं। राज्यपाल हैं यहाँ के यानी गवर्नर विश्वभूषण हरिचंदन। तो विश्वभूषण हरिचंदन यहाँ के क्या हैं? राज्यपाल हैं। बिहार गुजरात भी हमें यहाँ पर विकल्प में मिले हैं, थोड़ा सा इनके बारे में भी जानते हैं। बिहार की बात कर लें तो बिहार की कैपिटल पटना है। बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार हैं और बिहार की जो राजधानी है पटना में आपको बता ही चुके हैं। फागू चौहान बिहार के क्या हैं? राज्यपाल हैं। गुजरात की बात करें तो गुजरात की राजधानी गांधीनगर है। मुख्यमंत्री यहाँ है भूपेंद्र भाई पटेल। तो मुख्यमंत्री हैं यहाँ के भूपेंद्र भाई पटेल। गवर्नर की बात कर लेते हैं तो गवर्नर हैं आचार्य देवव्रत। कौन है? आचार्य देवव्रत हैं गुजरात के गवर्नर। अगला क्वेश्चन है हमारा, विश्व साइकिल दिवस कब मनाया जाता है? तो विश्व साइकिल दिवस मनाया जाता है तीन जून को। कब मनाया जाता है? तीन जून को। विश्व साइकिल दिवस मनाया क्यों जाता है? पर्यावरण हित में और साथ ही साथ ये स्वास्थ्य हित में भी इसको मनाया जाता है। यानी कि आप इतनी बात तो जानते ही हैं, जब साइकिल चलेगी तो इससे प्रदूषण भी नहीं फैलेगा, साथ ही आपका जो अपना पर्सनल स्वास्थ्य है वो भी अच्छा रहेगा। तो ये इसके कई कारण हैं, इसलिए विश्व साइकिल दिवस मनाया जाता है। तो आपको याद रखना है तीन जून को प्रत्येक वर्ष विश्व साइकिल दिवस मनाया जाता है। अब आगे बढ़ते हैं, आगे क्वेश्चन बन रहा है यूएनओ से, यानी कि यूनाइटेड नेशंस ऑर्गेनाइजेशन से, जिसके बारे में हमने अपनी परसों के करंट अफेयर के अंदर भी पढ़ा था, यानी कि संयुक्त राष्ट्र संघ की यहाँ पर बात हो रही है। तो संयुक्त राष्ट्र संघ यूएनओ की अगर आपसे बात करें तो संयुक्त राष्ट्र संघ से क्वेश्चन आ रहा है, संयुक्त राष्ट्र संघ ने हाल ही में किस देश का नाम बदलने के अनुरोध को स्वीकार कर लिया है? ऐसा कौन सा देश है जिसने अपने अपने नाम के बदलने का अनुरोध किया संयुक्त राष्ट्र संघ से और उसने उसको स्वीकार भी कर लिया? तो तुर्की का नाम बदल बदला गया है हाल ही में। तुर्की के द्वारा यह अनुरोध किया गया था कि हम अपने देश का नाम बदलना चाहते हैं, जिसे यूएनओ ने यानी कि यूनाइटेड नेशंस ऑर्गेनाइजेशन ने स्वीकार कर लिया है। यूएनओ से जो नए स्टूडेंट है वो एक बात और यहाँ पर ध्यान से सुने, उसे इसे यूएनओ और या फिर यूएनबी दोनों रूप में आप देखेंगे तो दोनों बातें एक ही हैं। यूएन से मतलब यूनाइटेड नेशंस, यूएनओ से मतलब यूनाइटेड नेशंस ऑर्गेनाइजेशन। संयुक्त राष्ट्र का खाली मतलब हो जाएगा यूएन और आगे यू संयुक्त राष्ट्र इसके अंदर संगठन के रूप में ओ ऑर्गेनाइजेशन इसके अंदर जुड़ जाता है। तो ये चीज़ आपको याद रखनी है, चाहे यूएन हो चाहे यूएनओ हो। अब बात करते हैं यहाँ पर तुर्की की, तो तुर्की की कैपिटल है अंकारा। यहाँ की अगर करेंसी की बात करें, तुर्की की जो करेंसी है वो है तुर्किश लीरा। क्या? तुर्किश लीरा यहाँ की करेंसी है। अंकारा यहाँ की राजधानी है। रजब तैयब एर्दोगान क्या है यहाँ के राष्ट्रपति हैं, यानी कि प्रेसिडेंट हैं। संयुक्त राष्ट्र संघ के बारे में थोड़ा सा जानते हैं, यूनाइटेड नेशंस ऑर्गेनाइजेशन के बारे में। 24 अक्टूबर 1945 को इसकी स्थापना हुई थी। न्यूयॉर्क के अंदर इसका मुख्यालय है। एंटोनियो गुटेरेस क्या है यहाँ के महासचिव हैं। नए स्टूडेंट जो होंगे वो सोच रहे होंगे कि प्रतिदिन आपको इस प्रकार से जो पढ़ाया जा रहा है, एक बात बताई जा रही है, इससे आपका क्या होगा ना तो आप भूलेंगे और आपका जो रिवीजन है वो भी इससे होता रहेगा। ये सब चीज़ें आपको उंगलियों के ऊपर और ये सब चीज़ें उस तरीके से याद हो जाएंगी आपको। इन सबको एक प्रकार से अगर कहें तो आपको इनको कभी भी याद करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी अगर आप डेली हमारे से करंट अफेयर से अगर जुड़े रहेंगे। ये हम दूसरों की क्लास की गारंटी नहीं लेते, अपनी क्लास की गारंटी लेते हैं। यदि आप हमारी प्रतिदिन करंट अफेयर की क्लास देखते हैं तो इस तरह के जो आपके क्वेश्चन है छोटे छोटे आपका पूरा कंप्लीट स्टैटिक जीके इससे तैयार हो सकता है कि अगर आप हमारे जो करंट अफेयर उससे प्रतिदिन जुड़े रहते हैं। अब बात करते हैं तुर्की ने अपना नाम बदलकर क्या किया है। तो तुर्की का नाम बदलकर हो गया है तुर्की है। क्या? तुर्की है इसका नाम हो गया है। इंग्लिश की बात करें, पहले से लिखा जाता था टर्की, अब इसकी स्पेलिंग हो गई यही है T U R K I Y E. क्या? T U R K I Y E. अगला क्वेश्चन है हमारा, किसे नागरिक उड्डयन सुरक्षा ब्यूरो के महानिदेशक के रूप में नियुक्त किया गया है? तो हाल ही में नागरिक उड्डयन सुरक्षा ब्यूरो के महानिदेशक के रूप में नियुक्त किया गया है जुल्फिकार हसन को। किसे? जुल्फिकार हसन को। अगला क्वेश्चन है हमारा, दुनिया का पहला लिक्विड मिरर टेलीस्कोप कहाँ स्थापित किया गया है? तो दुनिया का पहला लिक्विड मिरर टेलीस्कोप स्थापित किया गया है नैनीताल में। नैनीताल कहाँ पर है? तो नैनीताल है उत्तराखंड के अंदर। उत्तराखंड राज्य की बात कर लेते हैं। यहाँ की दो राजधानियाँ हैं, देहरादून एवं गैरसैंण, और मुख्यमंत्री हैं यहाँ के पुष्कर सिंह धामी। इस राज्य के अंदर बीजेपी यानी कि भारतीय जनता पार्टी की सरकार है। राज्यपाल की बात करें तो राज्यपाल यानी गवर्नर ऑफ उत्तराखंड है गुरमीत सिंह। कौन? गुरमीत सिंह। अगला क्वेश्चन है हमारा, जेवियर ओलविन को मुख्य परिचालन अधिकारी किसने नियुक्त किया है? तो हाल ही में मुख्य परिचालन अधिकारी मेटा ने नियुक्त किया है किसे? जेवियर ओलविन को। ये वही मेटा है जो कि अब आप फेसबुक यूज़ करते हैं या फिर WhatsApp, वहाँ पर आप इसको लिखा हुआ देखते हैं। जो फेसबुक ऐप है उसका नाम नहीं बदला है, लेकिन जो फेसबुक कंपनी थी उसका नाम बदलकर अब क्या हो गया है? मेटा। तो ये उसी मेटा की यहाँ पर बात हो रही है। ये मेटा वही कंपनी की बात हो रही है, उस फेसबुक की नहीं जिस ऐप को आप यूज़ कर रहे हैं। तो मेटा वही जिसका पहले नाम क्या था? फेसबुक था। अब इसका नाम चेंज होकर क्या हो गया है? मेटा। आगे बढ़ते हैं, देखते हैं हमारा अगला क्वेश्चन क्या है। आज की करंट अफेयर्स का लास्ट क्वेश्चन है, बांग्लादेश ने किस ऑलराउंडर को तीसरी बार टेस्ट टीम का कप्तान नियुक्त किया है? तो बांग्लादेश ने कौन सा ऐसा ऑलराउंडर है जिसे तीसरी बार टेस्ट टीम का कप्तान नियुक्त किया है? वो क्या है? शाकिब अल हसन को। किसे? शाकिब अल हसन को। जहां तक अन्य विकल्पों की बात है, विराट कोहली, शाहिद आफरीदी का सवाल ही नहीं उठता, तो शायद इससे बिल्कुल स्पष्ट दिखाई दे रहा है कि हमारा जो सही आंसर होगा वो होगा शाकिब अल हसन। विराट कोहली भारत से हैं और शाहिद आफरीदी ये पाकिस्तानी क्रिकेटर हैं। तो बांग्लादेश की अगर बात करें, बांग्लादेश के बारे में हम ऊपर विस्तार से पढ़कर आ चुके हैं ऊपर पहले क्वेश्चन में, तो इसलिए बांग्लादेश के बारे में यहाँ पर बताने की कोई इतनी आवश्यकता नहीं है। तो आज की जो हमारी करंट अफेयर्स है वहाँ पे पूरी होती है। अगर आपने हमारा चैनल Safalta Ka Adda सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कर लें। सब्सक्राइब पूरी तरह से करें, करनी कंप्लीट जरूर करें, और वीडियो को आप लाइक शेयर कमेंट ये सब तो आप करेंगे ही।